नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल शॉर्ट हैंड टीम पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में ramdhari सिंह गुप्ता खंड दो के प्रतिलेखन संख्या 26 के dictation को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम दो अलग-अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में 90 की स्पीड में, तो दूसरी और आखिरी बार में इसी dictation को हम लोग 100 की स्पीड में लेने वाले हैं। लेकिन अगर आपको ये नहीं पता कि इसे संकेत लिपि में किस प्रकार से लिखा जा सकता है, यानी इस प्रतिलेखन के प्रत्येक शब्द की आउटलाइन क्या होगी, तो आप हमारे शॉर्ट हैंड टीम ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ऐप को डाउनलोड करके इस प्रतिलेखन के प्रत्येक शब्द की आउटलाइन को आप जान सकते हैं। उसके साथ साथ ही साथ बहुत सारे कोर्सेज आपको अलग से मिल जाते हैं, जिनके माध्यम से आप शॉर्ट हैंड की अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो 90 की स्पीड में आपका dictation स्टार्ट होगा। पाँच सेकंड के बाद तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। बहनों, शिक्षा संस्थाओं से जब कभी भी मुझे बुलावा आता है तो मैं वहां जाने से इनकार नहीं कर पाता, क्योंकि शिक्षा संस्थाओं से मेरा आरंभ से ही कुछ ना कुछ संबंध रहा है और शिक्षा शास्त्र में भी मेरी पहले से काफ़ी रुचि रही है। अतएव मुझे जब आपका निमंत्रण मिला, मैंने उसे बड़े हर्ष के साथ स्वीकार किया और मुझे अत्यंत प्रसन्नता है कि आज मैं यहाँ आ सका। आप सब बड़ी सौभाग्यशालिनी हैं कि आप इस कन्या महाविद्यालय में शिक्षा पा रही हैं, क्योंकि इस महाविद्यालय का इस राज्य में अपना एक विशेष महत्व है और इसका इतिहास नारी जागृति तथा उन्नति का इतिहास है। इसकी स्थापना उच्च आदर्शों को लेकर एवं नारी जागृति तथा राष्ट्रीय उन्नति की पुनीत भावनाओं से प्रेरित होकर आज से बहुत साल पहले एक ऐसे सच्चे समाज सुधारक के द्वारा हुई थी, जिनके हृदय में मुख्यतः नारी जाति के प्रति विशेष गौरव और महान आदर था।
आप सबको मालूम ही होगा कि हमारे देश में दो प्रकार की शिक्षा संस्थाएं विद्यमान हैं। एक तो वे जो अंग्रेजी शासकों द्वारा अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए स्थापित की गई थीं और दूसरी वे जो स्वतंत्र रूप से राष्ट्र प्रेमियों द्वारा राष्ट्रीय भावनाओं से ओतप्रोत होकर अपने देश की संस्कृति एवं सभ्यता को पुनर्जीवित एवं पुनः स्थापित करने के उद्देश्य से स्थापित की गई थीं। आपका यह कन्या महाविद्यालय भी लगभग इन्हीं पवित्र भावनाओं से प्रेरित होकर बहुत साल पहले स्थापित किया गया था और आपके लिए यह बड़े सौभाग्य की बात है कि आप में से कुछ आज इस विद्यालय में अपनी शिक्षा समाप्त कर जीवन के कार्य क्षेत्र में प्रवेश करने जा रही हैं। उच्च शिक्षा प्राप्ति की उपाधि जो आपको मिल चुकी है, आपकी एक अमूल निधि है जिससे आपकी गुरुता और भी बढ़ती है। पैरा, आप में से जो आज प्रमाण पत्र लेकर जा रही हैं, वे इस विद्यालय के सीमित दायरे में से निकलकर जीवन के विशाल प्रांगण में कर्मठ कार्य क्षेत्र में प्रवेश कर रही हैं। आपके कंधों पर जीवन का महत्वपूर्ण उत्तरदायित्व है और मुझे पूरा भरोसा है कि आप अपनी शिक्षा और अनुभव के बल और आधार पर उसे योग्यता पूर्वक संभाल सकने में सफल हो सकेंगी। अब तक आपका विद्यार्थी जीवन रहा, अब आगे आपका व्यवहारिक एवं क्रियात्मक जीवन रहेगा और आपको अपने जीवन के कार्य क्षेत्र में अनेक समस्याओं का सामना करते हुए आगे बढ़ना है। मुझे आशा है कि आपने यहाँ जो शिक्षा दीक्षा ग्रहण की उससे आप शक्ति और स्फूर्ति ग्रहण कर स्वतंत्र देश की दायित्वपूर्ण नागरिकाओं की भांति उसे निभाह सकेंगी। यह सब आपके लिए तभी संभव होगा जब आप यह भली भांति समझ लेंगी कि आपको अपने जीवन में क्या करना है।
आप सब यह भली भांति जानती ही होंगी कि प्राचीन काल में हमारे देश में स्त्रियों का कितना महत्वपूर्ण व उत्कृष्ट स्थान रहा है। स्टॉप। दोस्तों, इसी dictation को दूसरी बार में हम लोग 100 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। बहनों, शिक्षा संस्थाओं से जब कभी भी मुझे बुलावा आता है तो मैं वहां जाने से इनकार नहीं कर पाता, क्योंकि शिक्षा संस्थाओं से मेरा आरंभ से ही कुछ ना कुछ संबंध रहा है और शिक्षा शास्त्र में भी मेरी पहले से काफ़ी रुचि रही है। अतएव मुझे जब आपका निमंत्रण मिला, मैंने उसे बड़े हर्ष के साथ स्वीकार किया और मुझे अत्यंत प्रसन्नता है कि आज मैं यहाँ आ सका। आप सब बड़ी सौभाग्यशालिनी हैं कि आप इस कन्या महाविद्यालय में शिक्षा पा रही हैं, क्योंकि इस महाविद्यालय का इस राज्य में अपना एक विशेष महत्व है और इसका इतिहास नारी जागृति तथा उन्नति का इतिहास है। इसकी स्थापना उच्च आदर्शों को लेकर एवं नारी जागृति तथा राष्ट्रीय उन्नति की पुनीत भावनाओं से प्रेरित होकर आज से बहुत साल पहले एक ऐसे सच्चे समाज सुधारक के द्वारा हुई थी, जिनके हृदय में मुख्यतः नारी जाति के प्रति विशेष गौरव और महान आदर था। आप सबको मालूम ही होगा कि हमारे देश में दो प्रकार की शिक्षा संस्थाएं विद्यमान हैं। एक तो वे जो अंग्रेजी शासकों द्वारा अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए स्थापित की गई थीं और दूसरी वे जो स्वतंत्र रूप से राष्ट्र प्रेमियों द्वारा राष्ट्रीय भावनाओं से ओतप्रोत होकर अपने देश की संस्कृति एवं सभ्यता को पुनर्जीवित एवं पुनः स्थापित करने के उद्देश्य से स्थापित की गई थीं।
आपका यह कन्या महाविद्यालय भी लगभग इन्हीं पवित्र भावनाओं से प्रेरित होकर बहुत साल पहले स्थापित किया गया था और आपके लिए यह बड़े सौभाग्य की बात है कि आप में से कुछ आज इस विद्यालय में अपनी शिक्षा समाप्त कर जीवन के कार्य क्षेत्र में प्रवेश करने जा रही हैं। उच्च शिक्षा प्राप्ति की उपाधि जो आपको मिल चुकी है, आपकी एक अमूल निधि है जिससे आपकी गुरुता और भी बढ़ती है। पैरा, आप में से जो आज प्रमाण पत्र लेकर जा रही हैं, वे इस विद्यालय के सीमित दायरे में से निकलकर जीवन के विशाल प्रांगण में कर्मठ कार्य क्षेत्र में प्रवेश कर रही हैं। आपके कंधों पर जीवन का महत्वपूर्ण उत्तरदायित्व है और मुझे पूरा भरोसा है कि आप अपनी शिक्षा और अनुभव के बल और आधार पर उसे योग्यता पूर्वक संभाल सकने में सफल हो सकेंगी। अब तक आपका विद्यार्थी जीवन रहा, अब आगे आपका व्यवहारिक एवं क्रियात्मक जीवन रहेगा और आपको अपने जीवन के कार्य क्षेत्र में अनेक समस्याओं का सामना करते हुए आगे बढ़ना है। मुझे आशा है कि आपने यहाँ जो शिक्षा दीक्षा ग्रहण की उससे आप शक्ति और स्फूर्ति ग्रहण कर स्वतंत्र देश की दायित्वपूर्ण नागरिकाओं की भांति उसे निबाह सकेंगी। यह सब आपके लिए तभी संभव होगा जब आप यह भली भांति समझ लेंगी कि आपको अपने जीवन में क्या करना है। आप सब यह भली भांति जानती ही होंगी कि प्राचीन काल में हमारे देश में स्त्रियों का कितना महत्वपूर्ण व उत्कृष्ट स्थान रहा है। स्टॉप।